Hello everyone, welcome to logic Pathshala channel. आज हम करेंगे current affairs 2023 के। ये current affairs आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। So let's begin the session. Question number 1 is, who among the following has inaugurated Arabic Academy in Mumbai? तो किसने की है ये इनॉग्रेट? तो ये की है नरेंद्र मोदी ने। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। जो ये अकेडमी है it belongs to the Dawoodi Bohra community, और जो आपकी बोहरा कम्युनिटी है ये 10% है किसका? टोटल मुस्लिम पॉपुलेशन का। ठीक है, जितनी इंडिया में मुस्लिम पॉपुलेशन है उसका 10%। Next question is, Himachal Pradesh CM Sukhvinder Singh Sukhu has laid the foundation stone of Himachal Niketan in which city? तो कौन सी सिटी में किया है इन्होंने हिमाचल निकेतन का फाउंडेशन रखा है? तो ये रखा है न्यू दिल्ली में। तो इसका आंसर रहेगा option B. It is being established to provide, तो ये किस लिए किया गया है? ताकि अकोमोडेशन प्रोवाइड करवाई जा सके स्टूडेंट्स को और रेजिडेंट्स ऑफ हिमाचल प्रदेश के जितने भी रेजिडेंट्स हैं उनको जो दिल्ली में विजिट करें। ठीक है, हिमाचल प्रदेश की बात करें तो इसकी कैपिटल है शिमला समर में, धर्मशाला है इसकी विंटर में। गवर्नर है इसके राजेंद्र अरलेकर और सीएम कौन है? Sukhvinder Singh Sukhu. Next question is, the first G20 Environment and Climate Sustainability Working Group meeting under India's presidency is started in which city? तो ये देखने को मिली थी बेंगलुरु में। इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। थीम क्या था इसका? Life is an important and cross cutting. तो कुछ एग्जाम में थीम भी पूछे जाते हैं। ठीक है, बात करें जी ट्वेंटी की तो इसकी हम मीटिंग्स देखेंगे। G twenty foreign minister meeting देखने को मिली थी न्यू दिल्ली में। First tourism working group meeting आपको देखने को मिली थी Dhordo in Rann of Kutch Gujarat. First meeting of youth twenty group तो ये देखने को मिली थी गुवाहाटी में। First employment working group meeting हुई थी आपकी जोधपुर में। Next question is, which of the following company has launch the first traffic management system for drones in India? तो किसने लॉन्च की है? तो ये की है स्काई एरॉन ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। और किसने अनवील किया है इसे? Minister of road transport and highway, जो कि कौन है? नितिन गडकरी। जो ये सॉफ्टवेयर रहेगा ये अलाउ करेगा ड्रोन ऑपरेटर्स को, वो अपने जो रूट्स हैं उन्हें प्लान करेगा, make flight plans and assess risk before running drone based operation in the country. इससे क्या रहेगा, साथ में जो भी रिस्क हैं वह भी पहले ही असेस हो जाएंगे। ठीक है, Next question is which of the following state government has launched an online portal family ID one family one identity? तो ये किसने किया है? तो ये किया है यूपी गवर्नमेंट ने। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। और ये क्यों किया गया है? ताकि उन्हें प्रोवाइड करवाई जा सके फ्री और सब्सिडाइज्ड राशन, ठीक है, किनको? जिनके पास राशन कार्ड नहीं है। बात करें यूपी की तो इसकी कैपिटल है लखनऊ, सीएम है इसके योगी आदित्यनाथ, गवर्नर है इसके Anandiben Patel. The state animal of UP is barasingha, the state bird is crane, the state flower is palash, the state tree is Ashok. Next question is which country has launched an artificial intelligence powered chatbot named Bard to compete with ChatGPT? तो कौन सी कंपनी ने ये लॉन्च किया है? तो ये किया है गूगल ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Next question is, बात करें गूगल की तो इसको फाउंड किया गया है 1998 में। फाउंडर कौन है? Larry Page and Sergey Brin. Headquarter है इसके माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया यूएसए में। सीईओ है इसके Sundar Pichai. Next question is which of the following bank has launched a wealth management platform in partnership with Geojit Financial Service Limited? तो किसके साथ किया है इन्होंने? साउथ इंडियन बैंक के साथ। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। बात करें साउथ इंडियन बैंक की तो इसको फाउंड किया गया है 1929 में। हेडक्वार्टर है इसके थ्रिसूर केरला में। एमडी एंड सीईओ है इसके मुरली रामकृष्णन। टैगलाइन है इसकी experience next generation banking. Next question is UNESCO has designated Odesa a World Heritage in Danger site. In which of the following country is it situated? तो जो आपकी ओडेसा है ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जो कि कहाँ पे देखने को मिलेगी आपको? यूक्रेन में। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। बात करें यूनेस्को की तो इसका फॉर्मेशन हुआ है 16 नवंबर 1945। अक्सर पेपर में यूनेस्को की फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, तो वे क्या है? United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. Headquarter है इसके पेरिस फ्रांस में। डायरेक्टर जनरल है इसके ऑड्रे ऑजले जो कि है फ्रांस से। मेंबर कंट्रीज हैं इसकी 193। Next question is the ISRO is planning to launch which which mission by June और जुलाई 2023? तो ये मिशन का नाम है आदित्य एल वन। और जो ये मिशन है ये किसके किसके रिगार्डिंग है? To study the सन। बात करें इसरो की तो इसको फाउंड किया गया है 1969 में। हेडक्वार्टर है इसके बेंगलुरु कर्नाटका में। फर्स्ट चेयरमैन थे इसके विक्रम साराभाई। टेंथ चेयरमैन है इसके S Somanath. Aryabhata India's first satellite launched on 19 April 1975।
Next question is the first G twenty international financial architecture working group meeting under G twenty Indian presidency has been organised in which city? तो कहाँ देखने को मिली थी? तो ये हुई थी चंडीगढ़ में। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी। और इस मीटिंग को इनॉग्रेट किसने किया था? Union agriculture minister Narendra Singh Tomar ने and food processing industries minister Pashupati Kumar Paras ने। ठीक है। Next question is the thirtieth national child science congress has organised at which city? तो कहाँ देखने को मिली थी ये? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन डी अहमदाबाद। इसको इनॉग्रेट किया था विजय नेहरा ने, secretary Gujarat science and technology department. इसके अंदर 1400 डेलीगेट्स ने पार्टिसिपेट किया था, जिसके अंदर थे child scientist, escort teachers, evaluators and government officials. Which of the following state government has launched a campaign Samagra Shiksha Abhiyan to make daughters of the underprivileged classes capable and self-reliant? तो किसने किया था? तो ये किया था यूपी गवर्नमेंट ने। तो इसका आंसर रहेगा option A. Next question is a 5 day Jeevan Vidya Shivir was organised for the teachers of government schools of which state? तो जो ये जीवन विद्या शिविर लगा था कौन सी स्टेट ने ऑर्गेनाइज किया था? तो ये किया था दिल्ली ने। Nearly 4,000 teachers from Delhi government schools participated in the workshop. Who has been appointed as the new Vice Chief of the Indian Air Force? तो किसे किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है अमनप्रीत सिंह को। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Which edition of Khelo India Youth Game 2022 has started in Bhopal, Madhya Pradesh? तो ये था इसका फिफ्थ एडिशन। तो इसका आंसर रहेगा option D. For the first time water sport, जिसको हम कहते हैं kayaking, canoeing, canoe slalom and fencing will be the part of this edition of Khelo India Games. तो ये फर्स्ट टाइम इसमें ऐड की गई हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए। ठीक है। Next question is which ministry has organised the 6 day mega event Bharat Parv at Red Fort lawn? तो किसने, कौन सी मिनिस्ट्री ने किया है? तो इसका आंसर रहेगा option C, ministry of tourism. Next question is who among the following has chaired the 10th meeting of group of infrastructure committee in New Delhi? तो किसने की है ये? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन डी नितिन गडकरी। ऑब्जेक्टिव क्या था इसका? To address existing interministerial issues concerning the implementation of various infrastructure project. तो जो भी इश्यूज थे किसके रिगार्डिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के रिगार्डिंग, उनके, उनको एड्रेस करने के लिए ये की गई थी। ठीक है। The G twenty Startup twenty Engagement Group will hold its inception meeting in which city from 28 to 29 Jan 2023? तो ये देखने को मिली थी हैदराबाद में। तो इसका आंसर रहेगा option B.
Next question is, which of the following state has celebrated the third edition of annual orange festival 2023? तो कौन सी स्टेट है ये? तो ये है नागालैंड। The festival is conceptualized to recognize the hard work of orange growers while facilitating them the market linkage to sell their produce. तो बेसिकली आपको इसमें याद रखना है कि ये थर्ड एडिशन था एनुअल ऑरेंज फेस्टिवल का और कौन सी स्टेट सेलिब्रेट करती है, तो ये किया था नागालैंड ने। नागालैंड की बात करें तो इसकी कैपिटल है कोहिमा। बात करें सीएम की तो वे हैं नेफ्यू रियो। गवर्नर हैं इसके ला गणेशन। पॉपुलर फेस्टिवल्स जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो वे हैं हॉर्नबिल, हॉर्नबिल फेस्टिवल, ये बहुत बार पूछा गया है। मोत्सु फेस्टिवल, गारा फेस्टिवल, मोनियो फेस्टिवल। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट है ये है आपका hornbill festival. Next question is, which state has launched phase 2 of India's first government run veterinary ambulance network by flagging off an additional 165 veterinary ambulance units? तो कौन सी स्टेट ने किया है? तो ये किया है आंध्र प्रदेश ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। जो ये एम्बुलेंस है इन्हें डिज़ाइन किया गया है ताकि इसके अंदर माइनर सर्जरी भी की जा सके, किसकी? बोवाइन एनिमल्स जैसे कि हो गए sheep, goat and pets. Next question is, who is the author of the book titled India's Knowledge Supremacy the New Dawn? तो इसके हैं डॉक्टर अश्वनी फर्नांडिस ऑथर, ठीक है। नेक्स्ट बात करें हम, which country announce the introduction of Debbie Hockley medal to honour the outstanding female cricketer? तो कौन सी कंट्री है? तो ये है न्यूजीलैंड। तो इसका आंसर रहेगा option D. Next question is, who has become the first Asian to bag an Oscar nomination for best actress in Jan 2023? तो कौन है ये एक्ट्रेस? तो इनका नाम है मिशेल जियो। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी। ये आपकी बनी है first Asian to bag an Oscar nomination for best actress. कौन सी मूवी थी इनकी? The Everything Everywhere All at Once. Next question is, twenty first edition of exercise Varun 2023 in the western sea board. तो किसके साथ की जाती है ये? तो ये होती है फ्रांस के साथ। तो पेपर में आपसे इसका एडिशन भी पूछा जा सकता है, तो आपको एडिशन भी पता होना चाहिए। Recently the biggest decline in the population of China has been recorded after which year? तो ये देखने को मिला है आपका 1961 के बाद अब, ठीक है। Next question is, Think 20 meeting under the G twenty has begun in which city of India? तो ये देखने को मिलेगी भोपाल में, जो कि है मध्य प्रदेश की कैपिटल। वेन्यू था इसका Kushabhau Thakre International Convention Centre in Bhopal, Madhya Pradesh. Inaugurate किया था इसे सीएम शिवराज सिंह चौहान ने।
Next question is, NTPC Renewable Energy Limited has signed an MOU with which state for the development of floating and ground mounted based renewable energy project? तो ये इन्होंने किसके साथ किया है? तो ये किया है त्रिपुरा के साथ। तो इसका आंसर रहेगा option A. Next question is, Warehousing Development Regulatory Authority has signed an MOU with which bank to help farmers in getting low interest rate loans? तो WDR ने किस बैंक के साथ साइन किया है MOU ताकि वो फार्मर्स को मदद कर सकें in getting low interest rate loans? तो ये किया है इन्होंने SBI के साथ। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is, who has won the men singles Malaysia Open title? तो ये जीता है विक्टर एक्सल, ठीक है, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी। वीमेन सिंगल की बात करें तो ये जीता है अकेन जो कि है जापान से। मेन डबल्स में है फाजर एंड मोहम्मद। वीमेन डबल में है Chen and Jia. Mix double में देखेंगे तो वे हैं Heng and Huang. Next question is, which among the following has won the Spanish Super Cup for fourteenth time recently? तो ये जीता है बार्सिलोना ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। हुआ कहाँ था? तो ये हुआ था रियाद, सऊदी अरेबिया के अंदर। और ये जो कंपटीशन है ये कब से चल रहा है? 1982 से। Next question is, who has been nominated by US President Joe Biden for the post of Air Force Brigadier General? तो किसको किया गया है नियुक्त? तो ये किया गया है राजाचारी को। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Next question is, the Prime Minister of which country has announced to commercialize the world's first photonic based fault tolerant quantum computer? तो ये किया है कनाडा ने। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन डी। बात करें कनाडा की तो इसकी कैपिटल है ओटावा, करेंसी है इसकी डॉलर, प्रेसिडेंट है इसके Justin Trudeau. Next question is, the central government has renamed the Mughal Gardens in New Delhi Rashtrapati Bhavan as Amrit Udyan. The Mughal Gardens was designed in which year? तो इन्हें डिज़ाइन किया गया था 1917 में। Next question is, which of the following launched She Feeds the World programme? तो ये इसका आंसर रहेगा आपका पेप्सिको को फाउंडेशन और केयर, ये दोनों हैं। तो इसका आंसर रहेगा option D. Next question is, Iron Man of India Sabir Ali passed away in Jan 2023. In which year was he honoured with Arjuna Award? तो इन्हें दिया गया था अर्जुना अवार्ड 1981 में। पेपर में आपसे पूछा जा सकता है सबीर अली किसके साथ एसोसिएटेड हैं, ठीक है।
तो जो iron man of India Sabir Ali, इन्होंने जीता था decathlon gold at the 1981 Asian athletic championship जो कि हुई थी टोक्यो में। Ali won a bronze and silver at the World Railway Meet in 1981 and 85 and was honored with Arjuna Award in 1981. Next question is, Woxsen University has launched Project Aspiration to empower adolescent girls of standard 9 to 12 of model schools and junior college of in which state? तो ये देखने को मिलेगा आपको तेलंगाना में, तो इसका आंसर रहेगा option A. Next question is, who has won the women single title by defeating Elena Rybakina in Australian Open 2023? तो किसने किया है? तो ये है Aryna Sabalenka. Option A is the right answer. It was the 111th edition of Australian Open. और जो आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन है, it is the one of the world's major tennis championship. Next question is, who has been named women emerging cricketer of the year? तो इनका नाम है रेणुका सिंह। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी। बात करें आईसीसी अवार्ड्स की, सर गैरफील्ड सोबर्स ट्रॉफी दी गई है बाबर आजम जो कि पाकिस्तान से हैं। रेशल ट्रॉफी दी गई है नेट को जो कि इंग्लैंड, इंग्लैंड से है। Men test cricketer of the year है बेन स्टोक्स इंग्लैंड से। Men's ODI cricketer of the year ये हैं बाबर आजम पाकिस्तान से। Women ODI cricketer of the year है net. Spirit of cricket award है आसिफ शेख जो कि हैं नेपाल से। बात करें ये बाकी की तो इसमें दिया गया है men's T twenty international cricketer of the year, तो वे हैं सूर्य कुमार यादव। वीमेन की बात करें तो वे हैं ताहिला जो है ऑस्ट्रेलिया से। Men emerging cricketer of the year है मार्को जेनसन साउथ अफ्रीका से। वीमेन में है रेणुका सिंह इंडिया, इंडिया से। Men associate cricketer of the year ये हैं गेरहार्ड नामीबिया से। वीमेन की बात करें तो ये हैं एशा ओझा इंडिया से। Next question is, who has chaired the third meeting of the steering committee of National Skill Development Mission in New Delhi? तो ये की है धर्मेंद्र प्रधान ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Next question is, which of the following UT host the first G twenty meeting on Jan 31? तो ये है पुडुचेरी। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। पुडुचेरी के सीएम कौन है? तो वे हैं N Rangasamy. Next question is, in which of the following city 36 strategic dialogue between India and France has been held? तो ये कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर रहेगा option B, New Delhi. National security adviser की बात करें तो वे कौन है? अजीत डोभाल।
Next question is which bank has launched a range of digital solution to streamline the life cycle of export? तो कौन सा है ये? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए आईसीआईसीआई बैंक। तो इसका बात करें बैंक की तो इसको फाउंड किया गया है 1994 में। हेडक्वार्टर है इसके वडोदरा गुजरात। एमडी है इसके संदीप बख्शी। टैगलाइन है इसकी हम है ना ख्याल आपका। Next question is which city police has won the best police unit award for 2021? तो 2021 की बात करें तो वे हैं आपकी Nagpur police. Next question is who has been conferred with Assam state's highest civilian award Assam Vaibhav for his contribution in cancer treatment? तो ये दिया गया है डॉक्टर तपन सेकिया को। तो इसका आंसर रहेगा option D. Next question is which state government has introduced a lesson on the contribution of Fatima Sheikh in the text book of 8th class? तो ये किया है इंट्रोड्यूस आंध्र प्रदेश ने। और 9 जैन 2022 को गूगल ने इन्हें ऑनर किया था फातिमा शेख का डूडल बना के, क्योंकि इस दिन इनका था 191 birth anniversary. Next question is who has been appointed as the head of the new Economic Adviser Council of Maharashtra? तो इसका आंसर रहेगा option C N Chandrasekaran. Next question is who has been appointed as the MD and CEO of Bombay Stock Exchange? तो ये नियुक्त किया गया है सुंदर रमन राममूर्ति को। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Ajay Kumar Srivastava has been appointed as the MD and CEO of which of the following bank? तो इन्हें नियुक्त किया गया है इंडियन ओवरसीज बैंक का। Next question is who has won the India's ever silver medal in the FIDE World Blitz Chess Championship in Almaty, Kazakhstan? तो ये जीता है कोनेरू हम्पी ने। तो इसका आंसर रहेगा option B. Humpy is the second Indian to win a medal at World's Blitz after Vishwanath Anand. Next question is India and which country have signed a number of agreements in various areas including on defense and military cooperation between the two countries? तो ये किया है इन्होंने साइप्रस के साथ साइन। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। बात करें साइप्रस की तो इसकी कैपिटल है निकोशिया, करेंसी है इसकी यूरो, प्रेसिडेंट है इसके Nikos. Next question is Next question is, according to Reporters Without Borders, a total of 1,668 journalists have been killed worldwide in connection with their work of journalism over the past 2 decades. Which of the following country has the highest death toll? तो रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इतने जर्नलिस्ट मरे हैं, तो आपने ये बताना है कि कौन सी कंट्री में सबसे ज़्यादा डेथ देखने को मिली है जर्नलिस्ट की, तो वे है सीरिया। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. India has assumed the presidency of plenary of the Wassenaar Arrangement for how many years from 1 Jan 2023?
तो इंडिया के पास जैसे जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंटशिप आई है, वेस्टर्न अग्रीमेंट की भी प्रेसिडेंसी इनके पास आई है। तो कितने साल के लिए है ये? तो ये है 1 ईयर के लिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is the year 2023 is being observed all over the world as international year of the millets. तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। मिलेट्स में क्या आते हैं? जैसे आपके हो गए बाजरा वगैरह, सोरगम वगैरह। और जो मिलेट्स हैं ये कौन सी कौन सी क्रॉप में आता है? तो ये आते हैं खरीफ क्रॉप में, जैसे आपका राइस आता है। Next question is Union Home and Cooperation Minister Amit Shah has laid the foundation stone of Central Detective Training Institute at which state recently? तो कौन सी स्टेट में किया है इन्होंने? तो इसका आंसर है option D, Karnataka. This will be the sixth CDTI of Bureau of Public Research and Development under कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आएगा? Ministry of Home Affairs. Next question is who has been appointed as the chairman of Atomic Energy Regulatory Board? तो किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर रहेगा option A, Dinesh Kumar Shukla. The Atomic Energy Regulatory Board was constituted 1983 में बनाया गया था इसे by President of India. Next question is who has assumed command of Indian Air Force Western Air Command recently? तो किसे दिया गया है इसका? तो ये है पंकज मोहन सिंह को। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Next question is recently India signed an agreement with which of the following country for migration and mobility? तो ये किया है इन्होंने ऑस्ट्रिया के साथ। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन डी। ऑस्ट्रिया की कैपिटल क्या है? तो वे है Vienna. Next question is the government of India has launched the SMART program to boost research and development in Ayurveda. What does the S stand for for in SMART? तो एस रहेगा आपका स्कोप। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी। बात करें स्मार्ट की फुल फॉर्म तो वे है scope for mainstreaming Ayurveda research in teaching professional professionals programme. Next question is who has inaugurated the 108th Indian Science Congress through video conferencing? तो ये की है नरेंद्र मोदी ने। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। इसका फर्स्ट सेशन हुआ था 1914 में। और इस बार का थीम क्या है, पेपर में आपसे ये भी पूछा जा सकता है। तो science and technology for sustainable development with women empowerment. और जो इस बार का सेशन हुआ है ये देखने को मिला था नागपुर यूनिवर्सिटी में। Next question is Doctor Manjula Subramaniam passed away recently at the age of 74. She was the first women chief secretary of which state?
तो इसका आंसर रहेगा आपका option C Gujarat. A Gujarat cadre officer of 1972 batch Subramaniam was appointed as the first women chief secretary of Gujarat in 2007. Next question is, The Election Commission of India has launched Mission 929 in which of the following state? तो ये किया गया है त्रिपुरा में लॉन्च। तो इसका आंसर रहेगा option A. It will focus on 929 polling booths across Tripura with the target to increase the voter turnout to 92% in the next assembly elections. The EC is also working on Mission Zero Poll Violence to make the assembly elections peaceful. तो जो ये था 929 मिशन बेसिकली था आपका 929 पोलिंग बूथ्स, ठीक है। About election commission of India, तो इसको फाउंड किया गया है 25 जैन 1950। इस दिन मनाया कौन सा डे जाता है? Voters day. हेडक्वार्टर है इसके न्यू दिल्ली में। फर्स्ट चीफ थे इसके सुकुमार सेन। फर्स्ट वीमेन चीफ की बात करें तो वे थी V S Rama Devi. At present है ट्वेंटी फिफ्थ चीफ जो है राजीव कुमार। कमिश्नर अनूप चंद्र पांडे एंड अरुण अरुण गोयल जो इनके दो आपके एक रहता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो रहते हैं आपके इलेक्शन कमिश्नर। टेन्योर देखने को लेंगे तो ये रहेगा आपका छः साल और सिक्सटी फाइव ईयर्स, ठीक है। Next question is, SBI Card has partner with which of the following bank to launch co brand credit card for the bank customer? तो इसका आंसर रहेगा Punjab and Sind bank. Option A is the right answer. Punjab and Sind bank की बात करें तो ये फाउंड किया गया है 1908 में। हेडक्वार्टर है इसके न्यू दिल्ली में। एमडी है इसके स्वरूप कुमार साहा। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इसके कोलेगल वी राघव राघवेंद्र। टैगलाइन है इसकी where service is a way of life. DRDO foundation day is celebrated every year on which day? तो ये मनाया जाता है 1 जैन को। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। इस बार था इसका sixty fifth foundation day. DRDO का एस्टैब्लिशमेंट हुआ है 1958 में। हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। प्रेसिडेंट है इसके Sameer V Kamat. Next question is, who has become the first women army officer to get operationally deployed on the Siachen Glacier, the world highest battlefield? तो पेपर में अक्सर पूछा जाता है वर्ल्ड की हाईएस्ट बैटलफील्ड कौन सी है, तो वे है आपकी सियाचिन ग्लेशियर। किसे भेजा गया था यहाँ पे? तो यहाँ डिप्लॉय किया गया था शिवा चौहान को। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Next question is, Sumitra Sen passed away recently at the age of 89, who was she? तो ये थी आपकी सिंगर। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A.
Next question is which of the following state has launch two programme named Didir Suraksha Kavach और Didir Doot ahead of 2023 panchayat polls? तो इसका आंसर रहेगा आपका option B, West Bengal. West Bengal की बात करें तो इसकी कैपिटल है कोलकाता, सीएम है इसकी ममता बनर्जी, गवर्नर है इसके सीवी आनंद बोस। हेरिटेज साइट है यहाँ पे Sundarban national park, Buxa tiger reserve देखने को मिलेगा, Gorumara national park, Jaldapara national park, Neora valley national park. तो ये पेपर में आपसे पूछे जाते हैं, तो ये आपको सभी याद होने चाहिए। Next question is folk singer Maithili Thakur has been appointed as the state icon for which of the following state by the Election Commission? तो इसका आंसर रहेगा option D, Bihar. Next question is, बात करें बिहार की तो इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ है 22 मार्च 1912 को। कैपिटल है इसकी पटना, सीएम है इसके नीतीश कुमार, गवर्नर है इसके राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर। फोक डांसेस की बात करें तो वह कौन कौन सा है? विदेशिया, जट जातिन, झुमरी, झिझिया, कजरी, पलका, फगुआ। ठीक है, बिहार की लोकसभा सीट्स देखें तो वे हैं 40, राज्यसभा सीट्स हैं इसकी 16, असेंबली सीट्स हैं इसकी 243। मेजर एयरपोर्ट्स कौन से हैं तो वे हैं Jayaprakash Narayan international airport, Valmiki national park यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। Next question is new CEO of bank of Singapore, तो इनका नाम है जेसन मून। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Next question is the government of India has constituted 17 member high powered committee to to protect Ladakh culture, language and employment under the chairmanship of. तो किसके चेयरमैनशिप के अंडर ये बनाई गई है? तो इसके चेयरमैन है नित्यानंद राय। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is President Draupadi Murmu has inaugurated 18th National Scout and Guide Jamboree at Rohat in Pali district of Rajasthan. What is the theme of 18th National Scout and Guide? तो ये क्या थीम थी इसकी? प्रोग्रेस विद पीस। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. First national scout and guide jamboree was held in कहाँ हुई थी? आंध्र प्रदेश में। कौन से ईयर में? 1951 में। Next question is which state government has signed an MOU with 6 UAE based companies worth rupees 18,590 crore ahead of Global Investor Summit? तो ये किया है यूपी ने। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। कैपिटल क्या है यूपी की? तो वे है Lucknow. The Gaan the Gaan Ngai festival of Zeliangrong community has been celebrated in which state? तो ये देखने को मिलेगा आपको मणिपुर में। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन डी। और ये मणिपुर का एक मेजर फेस्टिवल है जो कि मनाया जाता है हर साल आफ्टर हार्वेस्टिंग। ठीक है। Next question is which state government has launch the CM residential land right scheme? तो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने किया है ये? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश ने।
Next question is, Bandhan Bank has launched its Jahan Bandhan Wahan Trust campaign. Who is the brand ambassador of this campaign? तो वे हैं सौरव गांगुली। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी। बंधन बैंक की बात करें तो ये फाउंड की गया था 2001 में। फाउंडर हैं इसके चंद्रशेखर घोष। हेडक्वार्टर है इसका कोलकाता में। एमडी हैं इसके चंद्रशेखर घोष और चेयरपर्सन है इसके Anup Kumar Sinha. Author of the book title Ambedkar a life, तो इसके ऑथर हैं शशि थरूर। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Which state has won UN Habitat World Habitat Award 2023 for Jag Mission, a 5T initiative of the state? तो ये जीता है ओडिशा ने। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। दो जो आपका ये मिशन है ये किसके लिए है? Land titling and slum upgrading programme, जिससे कि क्या होगा, एम्पावर करेंगे किन्हें, जो लोग रहते हैं कहाँ पे, स्लम एरियाज में, ठीक है। In 2019 Odisha Jag Mission received World Habitat Award for its success in providing land tenure security to slum dwellers. Next question is, which country has approved the first ever vaccine for honeybees for the protection from the American foul brood disease? तो इसका आंसर रहेगा option D, USA. Next question is, India will host a special virtual summit on 12th and 13th of Jan called Voice of Global South Summit. What is the theme of this summit? तो वे थी unity of voice unity of purpose. तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी। प्रवासी भारतीय दिवस की बात करें तो इसमें पूछा गया है कि इस बार का ये कौन सा एडिशन था, तो ये था सेवनटीन्थ। कहाँ देखने को मिला था? इंदौर, मध्य प्रदेश में, ठीक है। और इसमें किन्हें नियुक्त किया, किन्हें बुलाया गया था एज ए चीफ गेस्ट, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और इसका थीम क्या था? Diaspora reliable partners for India's progress in Amrit का Kaal. Next question is, who has launched the theme of Y twenty summit logo and website in New Delhi in the curtain raiser event of Y twenty summit? तो किसने किया है ये? तो इसका आंसर है option A, Anurag Thakur. Y twenty क्या है आपकी? यूथ ट्वेंटी, ठीक है। Next question is, Odisha CM Naveen Patnaik has inaugurated the state of the art hockey stadium in Rourkela. The stadium has been named after which freedom fighter? तो किनके नाम पे है ये? तो ये है बिरसा मुंडा के नाम पे। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Next question is, Union Social Justice and Empowerment Minister Doctor Virendra Kumar has inaugurated Purple Fest celebrating diversity in which state? तो ये देखने को मिला था गोवा में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Purple Fest is the first festival of its kind in Goa.
और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? To showcase how we can come together to create a welcoming and inclusive world for everyone. Next question is, in which state of India the world's first palm leaf manuscript museum has been inaugurated? तो ये देखने को मिला है केरला में, तो इसका आंसर है आपका option D. Next question is, which of the following state government has begun caste survey in different parts of the state? तो ये देखने को मिलेगा आपको बिहार में, तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन बी। और यहाँ के सीएम का नाम है Nitish Kumar. Next question is, who has been elected as the speaker of US House of Representative? तो इनका नाम है Kevin McCarthy. Next question is, who has become the seventy ninth chess grand master of India? तो ये बने हैं एम प्रणेश, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। बात करें बाकी ग्रैंड मास्टर की, सेवेंटी फिफ्थ थे आपके वी प्रणव तमिलनाडु से, सेवेंटी सिक्स्थ है प्रणव आनंद कर्नाटका से, सेवेंटी सेवेंथ है आदित्य मित्तल जो है महाराष्ट्र से, सेवेंटी एट्थ है कौस्तव चैटर्जी जो है वेस्ट बंगाल से। सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। इंडिया के पहले ग्रैंड मास्टर हैं विश्वनाथ आनंद तमिलनाडु से। इंडिया की first female grand master S Vijayalakshmi Tamil Nadu से। India's youngest chess grand master, तो इनका नाम है Abhimanyu Mishra, Indian American. Next question is, who has become the first female cricketer to have a statue cast in her honour at Sydney cricket ground in Australia? तो इसका आंसर रहेगा आपका option A, Belinda Clark. Next question is, as per the Nikkei Asia report, India has overtaken which country to become the world's third largest auto market? तो किसे किया है इन्होंने? तो इन्होंने सरपास किया है जापान को, तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी। फर्स्ट पे रहेगा चाइना, यूएसए सेकंड पे। नेक्स्ट है आपका, which company has launched low smoke superior kerosene oil for the Indian army in Jammu and Kashmir? तो ये है Bharat Petroleum Corporation Limited. Next question is, BPCL की बात करें तो इसको फाउंड किया गया है 1952 में। हेडक्वार्टर है इसके मुंबई में। चेयरमैन है इसके Vetsa Ramakrishna Gupta. Former governor Keshari Nath Tripathi passed away. Apart from West Bengal, Tripathi had taken additional charge of governor of Bihar, Meghalaya and which state? और ये किस स्टेट के थे? और थे ये मिजोरम के। Next question is, Which state government has announced that 122 new sport complex will soon be built in rural areas to reinforce the state's status as a sporting powerhouse in the country?
तो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है 122 नए स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स बनाने का? तो ये है महाराष्ट्र। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। महाराष्ट्र की बात करें तो इसकी फॉर्मेशन हुई है 1 मई 1960 में। कैपिटल है इसकी मुंबई, गवर्नर है इसके रमेश बैस और इसके सीएम है एकनाथ शिंदे। हेरिटेज साइट्स कौन कौन सी है यहाँ? Ajanta caves, Ellora caves, elephant caves, Chhatrapati Shivaji terminus, Victorian Gothic and art deco ensembles of Mumbai. बात करें यहाँ के नेशनल पार्क की तो कौन कौन से हैं? Chandoli, Naigaon national park, Sanjay Gandhi national park and Tadoba national park. Union home minister Amit Shah has recently unveiled a 120 feet tall statue of a polo player in which state? तो ये देखने को मिलेगा आपको मणिपुर में। तो इसका आंसर रहेगा option D. Next question is which state celebrated the traditional Chherchhera festival at Dhuandhari Math in the state? तो ये कहाँ पे है आपको देखने को मिलेगा, कौन सी स्टेट में? तो ये है छत्तीसगढ़ में। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। छत्तीसगढ़ की कैपिटल क्या है? तो वे है Raipur. Next question is who has release the book title CM diary number 1? तो ये है रंजन गोगोई ने रिलीज की है। तो इसका आंसर रहेगा option A. Next question is who is the author of the book Revolutionaries the other story of how India won its freedom? तो किसने लिखी है ये? तो ये लिखी है संजीव सन्याल ने। तो इसका आंसर है option D. Who has been appointed as the new MD and CEO of Paytm Payments Bank Limited? तो किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर रहेगा आपका, तो इसका आंसर है आपका option B Surinder Chawla. Who has become the first female Sikh जज इन the US? तो इनका नाम है Manpreet Monika Singh. Option D is the right answer. Next question is which among the following has launched a portal for mapping of industrial units and laboratories? तो ये की है किसने launch? Bureau of Indian standard ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Next question is Gujarat CM Bhupendra Patel has inaugurated the International Kite Festival 2023 in Ahmedabad. What is the theme of this festival? तो भूपेंद्र पटेल ने कौन सी की है, थीम क्या रखी थी इसकी? तो थीम थी इसकी one earth one family one future. तो इसका आंसर रहेगा option B. Next question is which state government has launched 100 day global city campaign in advance of global investor summit and G twenty summit? तो कौन सी स्टेट का है ये?
तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए यूपी। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? To bring urban areas in the state up to global standards with a focus on improving urban facilities, air quality, cleanliness and beautification as well as proper garbage disposal. तो ये इसका ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये आज का सेशन ख़त्म होता है। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this session.